के पाँच दिन बाद बाबा का बयान सामने आया। हाथरस हादसे पर बाबा सूरजपाल का पहला बयान सामने आया। हादसे पर पाँच दिन बाद बोले हैं, कहा कि घटना से बेहद दुखी हूँ, उपद्रवी छोड़े नहीं जाएँगे, प्रशासन पर भरोसा बनाए रखें, ये कहना है सूरजपाल का।
नारायण साकार हर की संपूर्ण ब्रह्मांड में सदा सदा के लिए जय जयकार। हम दो जुलाई की घटना के बाद बहुत ही व्यथित हैं। प्रभु हमें बस संगत को इस दुख की घड़ी में, घड़ी से उबरने की शक्ति दें। सभी शासन एवं प्रशासन पर भरोसा बनाए रखें। हमें विश्वास है जो भी उपद्रवकारी उपद्रवकारी हैं वो बख्शे नहीं जाएँगे।
पाँच दिन बाद इतने बड़े हादसे पर 121 लोगों की जान जाने के बाद बाबा अब दुख व्यक्त अपना कर रहे हैं, बयान दे रहे हैं। और इस पर सीधे मैं रुख कर लेती हूँ, Vimal Kaushik का कासगंज से हमारे साथ मौजूद हैं। विमल, अजीब सा नहीं लग रहा है, पूरा देश जहाँ पर इस दर्द में शामिल था और इन परिवारों की चीख पुकार सुन पा रहा है, महसूस कर पा रहा है, पाँच दिन बाद बाबा अपना दुख व्यक्त कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, देखिए, और कल जब हमने जो आश्रम के वकील हैं एपी सिंह, जब उन, हमारी उनसे बात हुई, उनसे हमने यही सवाल बार बार पूछा कि आखिर बाबा सामने क्यों नहीं आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक बाबा की तरफ से एक स्टेटमेंट आया। मैंने कहा रिटर्न स्टेटमेंट 121 मौतों के लिए एक रिटर्न स्टेटमेंट जारी कर देना क्या काफ़ी है? क्यों बाबा अगर जिनके अनुयायी ना दिन देखते हैं ना रात, ना सड़क देखते हैं ना रास्ते ना हाईवे, कहीं पर भी खड़े हो जाते हैं बाबा के लिए, बाबा की गाड़ी के पीछे पीछे भागने के लिए, उसमें एक सौ इक्कीस लोगों की मौत हो जाती है, लेकिन बाबा एक रिटर्न स्टेटमेंट जारी करके अपना पल्ला झाड़ लेते हैं और सीधा ये कह दिया कि हमारा आश्रम उनकी मदद करेगा, तो ये ऐसे नहीं चलेगा। तो जिसके बाद आज बाबा का स्टेटमेंट सामने आया। लेकिन एक चीज़ और मैं महत्वपूर्ण आपको कह दूं कि मायावती जी ने जो ट्वीट किया है उसमें उस तरह की बातें के लिए कई और लोगों को सामने आना पड़ेगा। इसकी सबसे बड़ी वजह मैं आपको एक तस्वीरें दिखाता हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूं करणपुर इलाके में और ये करणपुर धाम है मानव सेवा आश्रम। और यहाँ पर सबसे दिलचस्प बात यह है कि आश्रम है अनेक दास जी महाराज का, और अनेक दास जी महाराज और कोई नहीं बल्कि जो नारायण साकार हरि और उस, जो बाबा हैं उनके साथ पहले काम करते थे, बाकायदा उनके साथ रहते थे और उनके आश्रम के लिए काम करते थे। लेकिन जब उनसे मनमुटाव हुआ तो इन्होंने अलग होकर ये अपना धाम स्थापित कर लिया और अपना एक आश्रम खोल लिया। ये देखिए, ये है श्री गुरु अनेक दास जी महाराज और ये उनका कमरा है, लेकिन फिलहाल यहाँ लगता है बाबा जी यहाँ से अंतर्ध्यान हो गए, यहाँ पर बाबा नहीं है। पिछले दो दिनों से हम उनको ट्रैक कर रहे हैं लेकिन वो यहाँ नहीं है। और यहाँ की एक और दिलचस्प तस्वीर मैं आपको दिखाऊंगा कि जिस तरीके से हमने देखा कि जो कासगंज का आश्रम है वहाँ पर बाहर जो है वो हैंडपंप लगे हैं और ये दावा किया जाता है कि वहाँ से अमृत निकलता है, बड़ी संख्या में वहाँ पर भक्त पहुँचते हैं। हर मंगलवार को वहाँ पर पहले सत्संग होता था लेकिन काफ़ी समय से सत्संग बंद है, लेकिन उसके बावजूद बड़ी संख्या में अभी भी जो भक्त हैं, जो अनुयायी हैं बाबू के, वो पहुंचते देखे। यहाँ पर भी इसी तरीके से हैंडपंप लगे हुए हैं, दो हैंडपंप आश्रम के अंदर है, वहाँ पर भी तस्वीरें अगर देखी हो तो वहाँ पर भी दो हैंडपंप आश्रम के अंदर है और बाकी पाँच छः हैंडपंप बाहर की तरफ लगे हैं। तो यहाँ पर भी इसी तरीके की तस्वीरें और यहाँ पर भी लोग, लोगों का कहना है कि इसी तरीके के दावे किए जाते हैं। और यहाँ जो भक्तों की भीड़ जुटती है वो हर सोमवार का दिन उसके लिए चुना गया है, तो यहाँ पर सोमवार को भीड़ होती है। और ये देखिए बाहर सड़क की तरफ यहाँ पर भी पाँच छः हैंडपंप लगे हैं और यहाँ पर भी इसी तरीके से कहा जाता है कि इन हैंडपंप से अमृत निकलता है। तो ये चीज़ है, जिस तरह से मायावती जी ने जो बात कही कि ऐसे बाबाओं से लोगों को दूर रहने की ज़रूरत है, तो ऐसे में और लोगों को सामने आना चाहिए और इस तरह की बातें कहनी चाहिए कि ये सब जो है ये दावे किए जाते हैं कि बड़ी-बड़ी बीमारियां ठीक हो जाती हैं, ये सब एक ढकोसला है। और क्योंकि बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग हर सोमवार को जुटते हैं। देखिए ये तस्वीरें ठीक उसी तरीके की है, यहाँ पर भी बाहर हैंडपंप हैं और आश्रम के अंदर हैंडपंप है। यहाँ पर भी जो बाबा हैं वो सत्संग करते हैं, हर सोमवार को गद्दी लगाते हैं। और इसके आगे भी एक है कि ये बाबा जी के जो, जो साथ इनका सेवक था, अब उसकी जानकारी आ रही है कि उसने भी कुछ दूर आगे जाकर आश्रम खोल लिया है। तो यानी कि ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर जो बाबा हैं उनको ये बड़ा अच्छा business लग रहा है कि एक के बाद एक फ्रेंचाइजी खुलती जा रही है। जी।
जी, आप सही कह रहे हैं। यहाँ पर विमल, आपने बहुत बड़ी बात कह दी है। इस बीच एक और बड़ी खबर।